Hey guys, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे कुंदरू की एकदम नए तरीके की बहुत ही टेस्टी सी सब्जी। अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। कुंदरू की सब्जी को बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिए हुए हैं ये कुंदरू। कुंदरू को कहीं पर कहीं पर टेंडली बोलते हैं, आप लोग इसे क्या बोलते हो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैंने यहाँ पर लगभग 250 ग्राम के जितनी कुंदरू ली हुई है और इस तरह से हमने इन्हें धो लिया हुआ है। इसके बाद जो इसका हेड एंड टेल पार्ट है वो हम थोड़ा थोड़ा कट करके निकाल देंगे और इसे दो पीसेस में डिवाइड करेंगे। बहुत ज़्यादा पतले टुकड़े हमें इसके नहीं करना है, सिर्फ हम इसको दो टुकड़े में कट करेंगे। तो ये देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पर सारे कुंदरू काट करके रेडी कर लिए हुए हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो हम इसमें डालेंगे एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी का पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच डालेंगे काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा हम डाल देंगे काली मिर्च का पाउडर। तो लगभग एक चौथाई चम्मच के जितना मैंने काली मिर्च का पाउडर डाला हुआ है। थोड़ा सा नमक डाल देंगे और एक छोटा चम्मच के जितना हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। इसी के साथ एक बड़ा चम्मच डाल देंगे बेसन। बेसन से इसमें अच्छी सी बाइंडिंग आएगी। एक छोटा चम्मच हमने इसमें दही डाला हुआ है। अगर आपके पास दही नहीं है या आप दही नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसमें एक चम्मच टमाटर का पेस्ट भी डाल सकते हैं। तो अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। ध्यान रखें ये बहुत ज़्यादा गीला नहीं होना चाहिए। इस तरह से हमें रखना है कि जो ये मसाले हैं सारे वो कुंदरू में अच्छे से चिपक जाने चाहिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी कुंदरू जो है वो रेडी है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो यहाँ पर गैस में हमने एक पैन रखा हुआ है नॉनस्टिक, इसमें हम थोड़ा सा तेल डालेंगे। तो लगभग दो से तीन चम्मच के जितना तेल डालना है। तेल को पूरे पैन में अच्छे से फैला देंगे और तेल को गर्म करेंगे। तो अभी मैंने तेल को अच्छे से गर्म कर लिया हुआ है, फ्लेम को एकदम स्लो कर दिया हुआ है। अब जो ये कुंदरू है हम एक एक करके कुंदरू को इसमें डाल देंगे। हमें कुंदरू को अच्छे से फ्राई करना है। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से कुंदरू को अच्छे से भुनने दीजिए। फ्लेम को लो टू मीडियम के बीच में रखना है ताकि जले भी नहीं और बहुत अच्छे से भुन जाए। ये देखिए जब ये एक साइड से हल्की सी भुन जाएगी तो हम इसे पलट देंगे। आप देख पा रहे होंगे कि जो कुंदरू की स्किन है वो कैसे सिकुड़ सी गई है। इसी तरीके से जब ये kundru ki sabji हम ग्रेवी वाली बनाते हैं तभी टेस्ट अच्छा आता है। अगर ये इस तरीके से सिकुड़ के नहीं पकेगी तो फिर उसका टेस्ट अच्छा नहीं आता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमें कुंदरू को दूसरी साइड से भी अच्छे से भूनना है, यानी कि इसकी जो ऊपरी स्किन है अच्छे से भुन जानी चाहिए, हल्की सी सिकुड़ जानी चाहिए। अब आप देख पा रहे होंगे फ्रेंड्स, हमारी जो कुंदरू है वो अच्छे से भुन चुकी है। ये देखिए इस कितने अच्छे से भुन गई है।
ये लगभग 80 टू 90 परसेंट हमारी कुंदरू जो है कुक हो गई है। अब हमने दूसरी कढ़ाई में दो से तीन चम्मच के जितना तेल डाला है। तेल गर्म हो जाएगा, एक छोटी चम्मच जीरा, दो चुटकी के जितना हींग डालेंगे, दो सूखी लाल मिर्च डाली और दो हरी मिर्च को हमने बीच से काट के डाला हुआ है। तो मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा, जितना तीखा आप पसंद करते हो। अब हमने इसमें डाला हुआ है प्याज और लहसुन का पेस्ट। तो पेस्ट को हमने बहुत ज़्यादा महीन नहीं पीसा है, हल्का दरदरा रखा हुआ है। आप चाहें तो इसे बारीक बारीक काट के भी डाल सकते हैं या कद्दूकस करके डाल सकते हैं। तो प्याज को हमें इस तरह से लो टू मीडियम फ्लेम के बीच में अच्छे से भूनना है जब तक कि इसका अच्छा सा सुनहरा कलर ना हो जाए। तो प्याज अच्छे से भुन जाएगी तो हम इसमें डाल देंगे टमाटर। यहाँ पर एक बड़े साइज़ के टमाटर को हमने फाइनली चॉप करके डाला हुआ है। आप चाहें तो इसमें पेस्ट भी डाल सकते हैं। तो टमाटर को हमें अच्छे से सॉफ्ट होने तक पकाना है तो अच्छे से मिक्स करेंगे और हम टमाटर को भी अच्छे से भून लेंगे। इसके लिए हम क्या करेंगे कि इसे ढक देंगे और ढक करके दो मिनट तक पका लेंगे, जिससे टमाटर जल्दी से गल जाएँगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख पा रहे होंगे जो टमाटर हैं वो हमारे गल चुके हैं। तो अब हम क्या करेंगे कि कलछी से इन्हें हल्का सा मैश करेंगे, जिससे कि इसकी जो ग्रेवी बनेगी वो बहुत अच्छी बनेगी। अब हम इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला हुआ है, आधा चम्मच डालेंगे गरम मसाला और थोड़ा सा डाल देंगे पानी। तो मैंने यहाँ पर काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल किया हुआ है, जिससे कि सब्जी का कलर अच्छा आएगा। तो ये देखिए अच्छे से मिक्स करेंगे और मसाले को हमें तब तक भूनना है जब तक कि ये पैन ना छोड़ने लगे। तो आप देख पा रहे होंगे मसाला हमारा अच्छे से भुन गया है, लगभग दो मिनट का टाइम लगा था। तो अब हमने जो कुंदरू को भून के रखा हुआ है हल्का सा फ्राई करके वो हमने डाल दी हुई है और इसे हम मसाले के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। लगभग एक दो मिनट तक मसाले के साथ इसे भून लीजिए। आप चाहें तो इसे ऐसे ही सूखा बना सकते हैं, बट आज की इस सब्ज़ी को हम थोड़ा सा ग्रेवी वाला बनाएंगे कि आपको इतनी पसंद आएगी कि अगर आप कुंदरू नहीं खाते होंगे तो भी खाने लगेंगे। इसमें मैंने आधा गिलास के जितना गर्म पानी डाला हुआ है। ध्यान रखें आपको इसमें गर्म पानी ही डालना है, जिससे कि इसमें तुरंत ही बॉयल आ जाएगा और सब्जी का कलर बहुत अच्छा आएगा। थोड़ा सा नमक डाल देंगे, तो नमक भी स्वाद के अनुसार डालिएगा क्योंकि नमक हमने पहले भी डाला हुआ था। अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसे ढक देंगे और लो मीडियम फ्लेम के बीच में इसे हम धीमी आंच में चार से पाँच मिनट तक कुक करेंगे, या जब तक जब तक कि हमारी कुंदरू जो है वो पूरी तरह से अच्छे से पक नहीं जाती। आप देख पा रहे होंगे कि जो तेल है वो ऊपर तैरने लगा है। मसाला अच्छे से भुना था। जब मसाला अच्छे से भुनता है तो जो सब्जी का तेल होता है वो ऊपर तैरने लगता है। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारी बहुत ही टेस्टी चटपटी सी kundru की मसालेदारग्रेवीवाली सब्जी बनके तैयार है। थोड़ा सा मैंने बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दिया हुआ है। रोटी पूरी पराठे के साथ खाइए और वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा।